हेलो दोस्तों, तो मैं आज आपको बताने वाला हूँ इस टॉर्च के बारे में। ये टॉर्च मैंने खुद बनाई है, तो मैं इसके लिए किस किस सामग्री की आवश्यकता पड़ने वाली है मैं बताता हूँ। आप घर पर ही टॉर्च बना सकते हैं, पैंतीस से चालीस रुपये का खर्च आएगा, जिसे आप चार्ज भी कर पाएंगे और उसको अपने हिसाब से इस्तेमाल भी, कैरी करना भी अपने साथ ले लाने ले जाने में भी बहुत आसान। एक छोटी सी टॉर्च, बिल्कुल मिनी टॉर्च, मतलब घर पर अच्छा रोशनी, और वो भी बहुत कम पैसे में और चलने वाला और टिकाऊ चीज़ जो चार्जर से आप चार्ज भी कर पाएंगे। तो उसके लिए हमें क्या क्या चाहिए, देखिए इस प्रकार ही कुछ हमें चार्जिंग पिन चाहिए जो फीमेल पिन होती है, और एक हमें डीसी सेल मतलब बैटरी चाहिए, और एक ये चार्जिंग एलईडी मतलब चार्जिंग पर जब हम इसे लगाएंगे तो ये ग्लो करेगी, और हमें एक ये डायोड चाहिए जिसका फोर डबल जीरो सेवन इसका नंबर है, तो आप इसको ले आएँ। इसका भी ये काम है क्योंकि हम जब चार्ज में लगाएंगे तो हमारा करंट वापस ना हो, इसलिए हमें इसका यूज़ करना है। और इस प्रकार ये है एक एलईडी है, मैं आपको एक एलईडी लगा कर दिखाऊंगा, आप दो भी लगा सकते हैं, आपकी बैटरी बैकअप के ऊपर डिपेंड है कितना अच्छा आपका बैटरी है। तो यहाँ केवल मैं आपको बताता हूँ कैसे बनाना है और क्या क्या ज़रूरत पड़ने वाली है। तो याद रहे ये डायोड, एक चार्जिंग जैक फीमेल और एक एलईडी बल्ब और एक बैटरी। तो हमें इन्हीं सभी चीज़ों की और साथ में हमें चाहिए एक उस एलईडी बल्ब पर लगाने के लिए एक रेजिस्टेंस जिसका वैल्यू वन के भी होगा तो चल जाएगा। तो हम ये यहाँ पर पुराने पीसीबी बोर्ड डला हुआ था हमारे पास, चार्जर में जो लगा आता है एलईडी बल्ब, उसके पास में एक रेजिस्टेंस लगा होता है, तो हम उसको निकालने के लिए यहाँ पर चिमटी चिमटी की सहायता से उसे निकालते हैं और आपको दिखाते हैं। इसकी वैल्यू मतलब वन के ओम में है, तो ये आसानी से आपको मार्केट ही मिल जाएगा, लेकिन मैं लाना भूल गया था, तो मेरे यहाँ पर पीसीबी बोर्ड डला हुआ था ये चार्जर का, तो मैं इसी से निकाल लेता हूँ। तो हमें इसकी ज़रूरत पड़ने वाली है। ये लगाना है हमें चार्जिंग जो बल्ब ग्लो करने वाला है इस पर, इसकी माइनस टर्मिनल पर लगाना है, याद रहे माइनस पॉइंट पर। तो इसका उल्टा सीधा नहीं होता है रेजिस्टेंस का, किसी भी तरफ से लगा सकते हैं। तो लगाने के पहले हमें थोड़ा इसमें रांगा लगाना है जिससे कि हम सोल्डरिंग बढ़िया तरीके से पकड़ सके। और हमें ये इसमें एलईडी के माइनस टर्मिनल में, मतलब माइनस वाला जो तार है उसमें नहीं, बल्कि जो पॉजिटिव है प्लस है उस पर हमें इसे लगाना है। और लगाने के बाद <clears throat> आपको माइनस तार अलग रख देना है, ध्यान रहे सही कनेक्शन करें, अन्यथा इसमें ये एलईडी बल्ब खराब भी हो सकता है। तो यहाँ पर आपको एक चार्जिंग जो मैंने आपको जैक बताया था, इसके प्लस प्लस को आपको कॉमन लेकर रखना है और उसके साथ ही इस डायोड का कनेक्शन करना है। तो किस प्रकार करना है मैं वो आपको बताता हूँ। तो यहाँ आपको एक माइनस का जो तार दिख रहा है उसको कॉमन ले लेंगे सभी जगह, मतलब उसका यूज़ है, मतलब उसे हम डायरेक्ट करके रखेंगे। और जो प्लस वाला तार है इस पर हमें डायोड लगाना है, किस प्रकार लगाना है मैं आपको बता रहा हूँ, उसी प्रकार लगाइए। जो सिल्वर पट्टी है देख सकते हैं <clears throat> जो सिल्वर पट्टी है कुछ इस प्रकार देखिए, जो सिल्वर पट्टी है उस पर टाँका अभी नहीं लगाना है। जो चार्जिंग जैक आ रहा है, जो ब्लैक साइड है हमें उस पर ही प्लस को कनेक्ट करना है कुछ इस तरीके से। तो आप देख सकते हैं जो ब्लैक वाला साइड है वो लगाना है हमें रेड वाले चार्जिंग पिन के जैक की साइड में। तो आप ध्यान से देखें और इसी प्रकार लगाएं जैसा कि मैंने यहाँ पर लगाया है। और जो माइनस वाला है, जो चार्जिंग से माइनस आएगा वो मतलब हमें बल्ब, जो चार्जिंग बल्ब लगा रहे हैं, चार्जिंग एलईडी लगा रहे हैं, उसके माइनस वाले पॉइंट पर माइनस वाले को कनेक्ट करेंगे। और जो प्लस वाला है जिसमें हमने रेजिस्टेंस जोड़ा था वो हम यहाँ पर डायरेक्ट चार्जिंग से जो करंट आ रहा है उसके ऊपर हम इसे जोड़ देंगे जहाँ हमने डायोड लगाया था, देखिए इस प्रकार। और दूसरी तरफ डायोड के हमें जोड़ना है बैटरी का प्लस। तो जैसा मैं यहाँ कनेक्शन कर रहा हूँ देख सकते हैं एलईडी बल्ब जो चार्जिंग के लिए लगाया है इसके ऊपर अभी माइनस को हम कनेक्ट कर रहे हैं। जो चार्जिंग से करंट आएगा वो इस एलईडी बल्ब को ग्लो करने के लिए कि ये चार्ज हो रहा है कि नहीं, यह चार्जिंग यहाँ से हमें पता चलेगा। तो कुछ इस प्रकार यहाँ पर हमें ये कनेक्ट कर देना है। तो स्टेप बाय स्टेप वीडियो देखें, स्किप ना करें, अन्यथा आपको प्रॉब्लम हो सकती है। तो कुछ इस प्रकार हमने यहाँ पर माइनस को जोड़ दिया है। अब बारी है बैटरी कनेक्शन की। तो जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं उसी के समान कनेक्शन करते चलेंगे तो आपको आसानी होगी। तो हमें माइनस प्लस का बहुत ही ध्यान रखना है, अन्यथा ये एलईडी जलने वाली नहीं है। तो यहाँ आप देख सकते हैं जैसे कि मैंने यहाँ पर रांगा लगाने के पहले यहाँ पर पेस्ट में इसको तार को लगा रहा हूँ, जिससे कि इसमें मतलब आसानी से रांगा को पकड़ लेती है। तो आप भी अच्छा वाला पेस्ट इस्तेमाल करके इस प्रकार आसानी से जॉइंट मतलब टाँकी लगा सकते हैं। और जो प्लस वाला है उसे हमें छोड़ देना है। अब माइनस वाला यहाँ पर कॉमन है, मतलब डायरेक्ट लगाना है, इसमें हमें कुछ हेरबदल नहीं करना है। यहाँ पर आप डायरेक्ट लगा सकते हैं। तो आप देखिए जहाँ पर एलईडी का माइनस और चार्जिंग का जो आया है वहाँ माइनस, वहीं पर हमें बैटरी का माइनस भी जोड़ देना है। और बैटरी का प्लस लगाना है हमें डायोड की सिल्वर पट्टी, जिस तरफ सिल्वर पट्टी है, देखिए मैंने इसमें डायोड में पेस्ट लगाया है। तो आपको यह माइनस और प्लस का ध्यान रखते हुए प्लस को लगाना है डायोड की सिल्वर पट्टी की तरफ, कुछ इस प्रकार जैसे कि मैंने यहाँ पर लगाया है। और इसी पॉइंट पर हमें अपने जो एलईडी बल्ब जलाना है, मतलब जो प्लेट है उसका भी प्लस हमें बैटरी की डायरेक्ट पर लगाना है, जहाँ डायोड का सिल्वर पट्टी वाला पॉइंट है वहाँ पर।
देखिए, अगर हम डायोड के इस तरह बैटरी लगाते तो ये एलईडी बल्ब ग्लो होने लगता। तो इसका यही काम है कि आपके करंट को ये रिवर्स ना होने दे। और ये इसका एलईडी प्लेट का माइनस और प्लस है, तो आप देख सकते हैं वाइट वाला माइनस है और रेड वाला प्लस है। तो प्लस वाला मैं यहाँ पर कनेक्ट करके दिखाता हूँ। माइनस को हम रखेंगे मतलब चालू बंद करने के लिए, प्लस वाले को यहाँ पर हम बैटरी से डायरेक्ट करते हैं कुछ इस प्रकार। जो डायोड का सिल्वर साइड है उस साइड में हमने बैटरी लगाया है और वहीं पर हम इसे कनेक्ट कर रहे हैं। और जो वाइट वाला तार है जो ब्लैक है, और जो ब्लैक मतलब माइनस का है, <clears throat> तो माइनस हमने कॉमन रखा हुआ है एक लाइन पर, उसमें टच कराते ही हमारी ये एलईडी आप देख सकते हैं कितनी सुंदर ग्लो हो रही है। देखिए, तो यहाँ पर आप चटकनी वगैरह भी लगा सकते हैं। मैं यहाँ फ़िलहाल आपको कनेक्शन करके दिखा रहा हूँ और अब मैं आपको चार्जर से चेक करा के दिखाता हूँ कि चार्जिंग बता रहा है या हो रहा है या कि नहीं। तो जैसे ही आप चार्जिंग देखो, मैंने यहाँ इन किया तो उसका चार्जिंग वाला एलईडी बल्ब भी रेड कलर का जलने लगा। तो इस प्रकार आप घर पर एक बहुत ही अच्छी टॉर्च बना सकते हो, वो भी कम से कम खर्च में, जो भी चार्ज होगी और बहुत ही बढ़िया जलने वाली है। तो इसकी मतलब बैटरी आप कहीं से भी मार्केट में आप पच्चीस से तीस रुपये में ले आकर लाकर बना सकते हैं। तो आप इस प्रकार बना लीजिए और कम पैसों में मतलब काफ़ी अच्छा है। ठंड के टाइम में बहुत लाइट जाती है, जिसके दौरान आपके ये बहुत काम आने वाली है। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।